तो रामराम दोस्तों मैं दीपुसी राजपूत और आप लोग एक बार पीछे स्वागत है मेरे एटूब चैनल दीपुल के फ्लोक्स में तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि भारत दर्शन पार्क जो यहां पर मैं गुमना है हो पंजाबी बात के अंदर है तो चलिए हम व पूराने लोहे लकड का बना हुआ मतलब पूरा लोहे का बना हुआ सेर आप देख सकते हो जो कि पूरा सेर का असली आकार दिया गया इसको और आप देख सकते हो कि काफी विसाल और काफी भारी सेर यहां पर आपको इधर से भी दिखा देते हैं कि इसकी पूछ देख सकते बना जाए तान गाल और यह बलफ लगाए रात कर चालू होता यह देख सेक्ट हो कि यह लोहे का परियोग किया प्लास्टिक बोतल का बना कर काफी अच्छा फोटो पॉइंट बना रखा यहां पर यहां पर बना हुआ है और इसके आगे फिल लेकर चलते हैं आपको जी ट्वेंटी जो सम्मेला नहीं आता हो उसके बाद साथ यह बोड लगाए गया होगा कि जी ट्वेंटी पारक का यहां पर बोड भी लगा हुआ है और देखने में और इधर आपको हम दिखाते हैं कि आप पने सफट भारत और सफट भारत देखोड़ार्ट जो कि आपको आप देख आपскो पूरा लोहे का तोता आपको मि एहां पर दिखा रहे हैं यह तो कपी प्यारा तोता यहां पर लग रहा है जो लोहे का बना हुआ है और जो पॉरा लोहे की बनी हुए अब देखकेते हो कितना वार होता है और उसके बाद यहां पर आपको हम गुडिया दिखा देते हैं जो कि आप देख सकते हों, घूम आने पर यह गूम भी सकते है और इसमें भीम की होती है उसका प्रियोग किया च्छा यहां पर ही अब स्थान हे यहां पर टो इस पीरन capsic wireless क्या है रहे हुए और यह जो आप फोटो में गेट देख सकते हों यही गेट यहां सामने लगा हुए आपको हम दिखा रहे हैं जो कि एम सीडी द्वारा बनाया गया यह पारक है तो इस गेट के अंदर चलकर फिर आपको हम वहां पर अंदर दिखाते हैं कि क्या चीज है यहां को बैठने के लि यहां पर बन जाएगा क्योंकि साम के टाइम यहां पर काफी अच्छा लुक आएगा और इधर साइड में भी दिखा देते हैं कि इस साइड भी आपको हम बता रहे हैं कि इधर भी वही चीज बनी हुई है दिखा रहे तो वर्ट विर्च लिखा हुआ है जो कि रियल में व पानी गिरता है तो यह वर्ट विर्च आपको दिखा रहे हैं 35 फिट लंबाई और चोड़ाई 35 गुड़े 40 फिट और 15 तन का मतलब की बहुत भारी यह है और यहां पर हर तरफ पानी गिरता है जहरने यहां पर आप देख सेकते हैं कि चारों तरफ यहां पर पुरा इसमें यह दो पूराने गये सिलेंडर होते हैं उनका इस्किमाल किया गया है तो आप हम दिखाते हैं कि जो धागे हैं यह भी लोह का है और सारी चीज़े पूराने गये सिलेंडर का तो इससे आगए लगा दो का यह पत्थर रखे गयं वह देखने में काती अफ्छा लुकर लग तो प्लॉखा है तो इससे आइडिया लगा सकते हैं कि कितना भारी होगा यह और पूरा यहाँ पर पर लिखा जो खीडंगी का जालीदार इतिहास यहां पर लिखा है और अप्र व्हां पोटो में देखें नहीं हैं यहां पर है वही सेम आपको इधर हम दिखाते हैं कि यह लोहे का यहां पर बनाया गया यहां पर जितने पुराने लोहे होंगे उसी का इस्तिमाल किया गया और देखने में आप देखते हो कि इसके अंदर नहीं जाना है इदर से आपको पार नहीं को देखते हैं यहां पर दिखा जाना है और इसेमें कि यहां लिखा हुआ है पूरा ना हो लेगिन इतनी दूर से आपको दिखा रहे पूरी चीज आपको इहां पर दिखाई देगी तो आप यहां उपर देख सेके हो जो cycle की पैडिल होती है जो हम हम लोग cycle चलाते हो उसका भी इसमें इस्तिमाल किया गया है तो आप देख सेके हो किएल में पूरा दिखा देते हैं कि रहां इक हमा आप एह गाया गया नुद्ट रूसके, हैं में यहीं तो इसका बनाए है इस बड़ा गोल गॲूंबत डिखा उपने में तो आपको आगे दिखाते की क्या चीज की आघ़र। तो कुदुम मिनार रियल का इधर है और आप्यों rejoidd Volno देखने विद्दी का ऊपना थे ङंपर मिल जाएं तो यह जो सेम चीज आपको इहां पोश्ट्र में दिखा decisions हैं हैं आपको सामले हम दिखाते हैं कि देख सकते हैं की देख सकते हैं आपको इहां अर yaptेक्ट भी पूरा लोहेकर और नीचे पट पर तो हर चीज पे आप पूरा नुहे की बनाया हुआ है और इधर आपको बैठने के लिए पोटो पॉइंट आप बोल सकते हो इहां पर हैं और इधर आगे चलके आपको मेंकि के आगे चलके दिखाएं कि क्या चीज में बहुत पुराना नलंदा कविभड्याले किताबंबी पड़ा है कि यह वहाँ पर बना हुआ था जो जला दिया गया था तो उसके चिति में पूरी चीज़े यहां पर लिखी हुई है और यह नलंदा का जो आप ही यहां पर बना है वह इस लोहे का आकार में जो यहां इस तो यह देख सकते हो आप पूरा नोहे का इस्तेमाल इसमें भी किया गया है इसकी पूरी डीटेल अपने बोर्ड में देखनी तो चिलिया आपको आगे दिखाते हैं कि क्या क्या चीज है और इधर देख सकते हो फूल और लगे हैं काफी अच्छे रख रखा हो हैं तो हम दिखाया और बोड में हाँ पर उसकी पूरी डिटेल लिखी होगी कि क्या चीज है और कब बना था तो पहले आपको महाँ पर बोड में दिखाते हैं उसके बाद आपको यह चीज दिखाते हैं कि क्या है यह देखिए मिनाच्छी मंदिर यहां पर और इस जुड़ी जो भी ब इसमें काफी बनाई गई है और पूरे में ही लोहे का ही परियोग किया है आपको हम यहां पर दिखा रहे हैं जो गोड़े बने हुए और रत बना हुआ है तो यह जो आपने देखा हुगा महा भारत में लडाई हुई थी अर्जुन वहां पर तीर चलाने के लिए थे और करें तो वह चीज आपको दिखा रहे हैं तो घोड़ा दिखाती हैं और यह रत का हिस्सा आपको थोड़ा इधर से दिखाते हैं तो आप देख सकते हो कि यहां पीछे जो देख से दो धनुश भाण लेकर अर्जुन वहां पर खड़े हैं और रत चलाने के लिए जो पूरा लोहे का ही इस्तिमाल इसमें भी किया गया है और देखने में कापी अच्छा लग रहा है पूरी जो चीजे इसमें पर वगएरा बना रखे सब लोहे के स्पिरिंग लगाई गई है इसके अंदर और वहां जो आप धनुश बार देख रहे हैं वो भी आपको इसमें लोहे का हैं तो आप देख एक इतना भार है और इतना अच्छे से यहां पर ड़त लोहे का परियोग किया हुआ होगा विक्रां क्र Software से जो कि रानी विक्राम निंहीं आपको में दिखा रहें जो HAIR का बनाएगा इसमें सारी चीजे हrios की इस्तिमाल गई गई हैं और आपको थोड़ा आगे से दिखा दिखा देते हैं कि यह से देख सकते हिए जो आगे का हिस्से आपको में आपर दिखा रहें और इसमें लोहे का इस्तिमाल के गया है को हम पर हमपी रत दिखा रहे हैं, जो की पहले सा रियल का हमपी रत यह सा है अजना फूरखियर होई है और लोहे का हम पर ना हुआ है यहां फोटों इसा है यहांक्या है और आगे जो घोड़े हाथी जो बने हुए यह भी लोहे का ही बना उसमें चर्कडियों का पर्योग किया गया है और यहां पर जो इस पिरिंग है वह भी लगाई गई है आगे आपके आगे आपको दूसरे पार्ट में आपको जरूर दिखाएंगे तो वीडियो को जाधा जाधा से बने हैं जो भी चीज आपको पूरी चीजिया पर दिखाते चलेंगे आजबार का ताज महल वहा है, यहाँ बना हुआ है। जो आपको यहां पर दिखाते हैं जो ताज महल को इस टाइप का ब Ådra आ बना हो जो आपको ऑनाई ले से यह गोऑन हर चाहिव की ऐसी आमरे कमें अरुछ से चाहिए घ्यारत चुज्च्रेकर παशान थो Success जो महसूर पहले सापको हम दिखा रहे हैं कि आप देख सकते हो कि लोहे का और उसके पीछे जो घास वास लगाए गया है इससे काफी जादा अच्छा यहां पर देखने में लुक आ रहा है यहां पर आप देख सकते हो नीचे भी जो खिड़किया बनाई गई है और जो यह पार्क घुमकर में पूरा हो चुका है और फोटो पॉइंट भी आपको हम दिखा देते हैं तो लगभाग सारी चीज़ें पूरी हो से चुकी है तो आपको फोटो शूट का जो हम यहां पर दिखा रहे पॉइंट आप यहां देखते हो अगर आप यहां पर परिवार के पंजाबी वाग है और यहां पर जो टिकट अपका प्राइज यह सनीवार और संड़े को डेड़ सो रुपे एक आदमी रहेगा और यहां पर कैस लेकर आए ओनलाइन की सुद्धा नहीं है यहां पर यहां पर किवार कोड से अपना टिकट खुद बुक कर सकते हैं और बाक इसके वाजा से यहां पर डबल कर दिया जाता है और यह सो मार को बंद रहेगा और यह सुबह दस बज़े से रात को दस बे तक खुला रहता है और एक बार अगर आप टिकट लिए तो चार घंटा तक आप घुम सकते हो चार घंटे के बाद अगर जाओगे तो उसका अलग जय भारत